स्वागत करते हैं आप समीका हम सब के युद्व चैनल लर्णिंग विस सुमित में और इस चैनल पर हम लोग इंजिनिरिंग मेकैनिक्स पढ़ रहे हैं जिसमें टॉपिक चल रहा है सेंट्रॉइड एंड मोमिंट आफ इरसिया तो सेंट्रॉइड में जो प्रिवियस लेक्च है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से वहां पर मैं लिंक दे रहा हूं आप उस लिंक को क्लिक करके विडियो देख लीजेगा उसके बाद यह नुमेरिकल आपके समझ में आएगा तो आज हम लोग इस पर सेंट्रॉइड पर एक नुमेरिकल करेंगे जो कि एल सेक्षन है और क चेंज कर लेगे और यहां पर हम नमरिक गार सेंट्रॉइड करना होता है तो सबसे इम.पोटेंट यह है कि हमें सेंट्रॉइड कहा से देखना है कहा से मताना है कुश्चन में कोई reference axis नहीं दिया है तो हम free है reference axis लेने के लिए तो हम यहां पे जो reference ले रहे हैं वो बिल्कुल इसके base पे यहां origin और यह हमारा x axis होगा और height के साथ हम इसके height के साथ बिल्कुल लगके चलेगे और यह हमारा reference y axis होगा तो इस तरह से जो हमारा यह L section है यह आजाएगा first quadrant में जो L section है यह किस quadrant में आजाएगा first quadrant में अब हमें यह देखना है कि individual जो rectangle है उसका centroid कहां पे है उसके बाद composite figure का centroid कहां पे है तो अगर individual की बात करें तो हमारा जो rectangle one है आप जानते हो इसका centroid b by 2, h by 2 पे होता है और इसके width जो है यह 5 cm और यह भी है यह भी 5 cm यह भी 5 cm तो इसका centroid अगर हम identify करेंगे तो b by 2, h by 2 कुछ इस point में आएगा इसको भी लिख देखते हैं यह first figure का centroid हो गया और second जो हमारा rectangle है इसका centroid यहां भी नहीं आएगा इसका centroid यहां भी नहीं आएगा तो यह जो centroid है first figure का और second figure का इसको हमें इस reference y axis और reference x axis से देखना है इंडिविजूल figure का centroid और यह जब हमें पता चल जाएगा तो हम लोग क्या करेंगे पूरे L section का centroid find देंगे तो ही style करते हैं इस question को और देखने कैसे इसको solve दिया है इसके लिए हम लोगे table बनाएंगे table में serial number table में serial number और दूसरा जो होगा हमारा save हम ले देते हैं save क्या है serial number save और centroidal distance from y-axis centroidal distance distance from y-axis or centroidal distance distance मैं centroidal को यहां सी दिख रहा हूं centroidal distance from y-axis and centroidal distance distance from x-axis यह x और y हमारे reference axis है और इसके बाद figure का area area ठीक है तो इस पे हम लोग इस table की according हम लोग चीजों को find करेंगे तो अब क्या करते हैं इसमें एक-एक figure को लेते हैं individual rectangles को लेते हैं जो हमारा L-section था इसको हम लोग ने divide कर लिया है दो rectangle तो first rectangle में इसको वाना है जो हमारा vertical है तो हम first save की बात करें यहां number one, serial number one और यहां पर जो save हमें मिल रहा rectangle का वह कुछ is type ने मिल रहा है यहां save बना लेते हूं save वाला portion थोड़ा सा इसके पास में लिखता हूं तो save अगर हम बनाएंगे तो हमारा rectangle जो है कुछ is type का है हमारा rectangle कुछ is type का है अगर इस rectangle के centroid के हम आप से बात करें तो इसका centroid जो होगा यह by2,h by2 के होगा और इसका dimension जो है base कितना है इसका base है 5 cm यह distance में दिया हुआ है 5 cm और height जो हमें given है height की अगर हम बात करें इसका height है 20 cm इस rectangle का height है 20 cm मैं बिल्कुल step by step आपको समझा रहा हूं जिससे आपके समझ में आ जाए question और अब हम लोग क्या करेंगी यहाँ पे reference देख लेते कहां से हमें देखना है तो reference जो है y-axis बिल्कुल इसके साथ लगा हुआ है y-axis और जो x-axis है एक्स-axis के base के साथ है यह हमारा x-axis है और यह y-axis तो इस x और y-axis पे हमारा rectangle लाइक कर रहा है इसका dimension कुछ इस टाइब से base 5 और height 20 अब जो centroidal distance है y-axis से हम इसको मालते है first figure का इसको माल लेते है x1 और x-axis से जो distance है इसको माल लेते है y1 perpendicular distance to y1 और यह हमारा figure का centroid है first figure का centroid है तो यह जो x1 है आप जानते हो rectangle का centroid कहां पे होता है b by 2 यह distance कितना होता है b by 2 तो centroidal distance from y-axis के अगर हम बात करें तो हमारा x1 आएगा यह आ जाएगा b by 2 और b मतलब first figure का b यह वीवल इसको माल ले तो यह हो जाएगा 5 by 2 तो हम इसको लिख सकते हैं इसको भी लिख सकते हैं इतना x1 equal to 2.5 यह बज़र पर देते हैं 5 by 2 को यह आ गया 2.5 cm तो हम लेट से लिखते हैं जिससे हमें आगे y1 लिखने के लिए sufficient space मिल जाए तो आप जानते हो यह जो x1 है यह x1 हमारा होगा b1 by 2 और b1 कितना है 5 तो यह आ गया 5 by 2 और हमने लिखा इसको 2.5 अब इसके बार हमने देखना है centroidal distance from x-axis तो x-axis से जो centroidal distance है इसको हम देखेंगे यह कितना है y1 इसको हम लिखेंगे y1 तो y1 equal to यह जो height होते ही कितना होता है कल मैंने आपको बताया था rectangle की case में यह height आपता है hy2 होगा rectangle 1 है तो h का मतलब h1 y2 और इसके height कितनी है 20 तो यह हो जाएगा 20 y2 equal to 10 अगर हम इस figure के area की बात करें तो rectangle का area होता है b into h rectangle का area होता है यह होता है b into h तो first है तो b1 h1 तो b1 h1 हमारा हो जाएगा 20 into 5 20 into 5 तो यह आजाएगा a1 मारा जाएगा 100 100 centimeter square अगर unit की बात करें तो इस तरह से हम लोगों ने find किया इस rectangle का x1 कितना होगा y1 कितना होगा x1 और y1 किया है first rectangle के centroid के coordinates है अगर एक ही rectangle होता तो यह हमारा x-bar y-bar हो जाता है लेकिन एक rectangle नहीं है दो है तो first की analysis किया तो first में x1 पता चल गया 2.5 y1 पता चल गया 10 अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं इसको यहां लिक देता हूँ इक पोल टू आगया है 2.5 cm और यह इक पोल टू आजाएगा आपका 25 तो 10 cm और यह आगया 100 अब इस तरीके से हम लोग सेकेंड सेंप लेते हैं सेकेंड तो हमारा जो सेकेंड फीगर है यह एक horizontal rectangle यह कैसा नहीं जाता ज्यादा थी बेश कम था सेकेंड टेंग जो फीड़ों इसका ज्याहदा है चन्क का बेश ज्यादा है कि और है का देट यह को है यह को तो है तो यहां फेश्टक रटेंगल है इसका इसके बेसे ही लेकिन जो y-axis है वो यहां से कुछ दूर है यहां से कुछ दूर है यहां से इसकी कुछ distance है इसको यहां पे यह हमारा रड़ तेक राड़ तो तो y-axis हमारा इस बार height के साथ नहीं है लेकिन बेस अभी भी बेस जो है इसका rectangle का हमारे x-axis पर फिगर के अगर centroid की बात की जाए इस figure का centroid यहां पर कहीं होगा इसका dimension अब लोग अगर लिखेंगे तो ज्यान दीजेगा इसका dimension आप देखोगे तो यह इतना part जो था second rectangle का यह इतना part था यह फर्स्ट के साथ चला गया तो आपका second rectangle यहां सिश्टा रट होगा है पूरा कितना दिया हुए base 20 cm पूरा base 20 cm लेकिन इसमें से यह कितना 5 5 चला सेंटीमीटर और इसकी हाइट कितनी है हाइट इसकी भी है 5 cm हाइट है 5 cm हाइट इस 5 cm तो अब अगर हम centroid की बात करें centroid की बात करें centroid की अगर हम बात करते ही तो second figure के centroid की distance from y-axis इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे x2 से और second figure के centroid की distance from x-axis इसको हम रिप्रेजेंट करेंग यह सब क्या है आप यहां से देख सकते हैं और यहां से बाद में सीरियल नमबर है तो सफ्षू होगा एकितना हो जाएगा ध्यान दीजेगा टिये आ गयप है यह गयब सेंटी मीटर icon मतलब यह है कि अगर राकी यहां से पूछा है जहारसर हो रहाते ही इसे पूचा जाए, तो हम ये distance जानते हैं कितना होता है, ये distance हमारा होता है, ये होता है B by 2, कितना होता है B by 2 और second figure है कि हम दें के B by 2 और ये कितना है, फाइव सेंटिमीटर है, तो हमारा जो X2 होगा है, इनी सेंट्रोडर इस्टेंज, आफ सेंट्वीगर फ्राम ये एक्सि यहां से चलना सुरू करेंगे यहां पहुंचेगे तो यह दूरी कितनी है 5 और 5 को जब पार करेंगे तिजे इतना होगा बी बाइटू होगा तो 5 प्लस बी बाइटू होगा तो 5 प्लस लिखेंगे जया तो यहां खेल प्लस बीटू कितना है 15 फ्लस तो 15 बाइटू होता है 7.5 प्लस 5 करेंगे तो आदा लिगा 12.5 अब इसके युट की बाब कर लेते हैं यह तो होगी है अब इसका वाइटू करते हो तो y2 जब इसका find करेंगे तो y2 क्या है centroidal distance from x-axis तो यह x-axis x-axis से figure के centroidal distance y2 तो y2 हो जाएगा 5 by 2 यानि h2 by 2 होगा इसमें कुछ भी add करने की जरूरत नहीं है क्योंकि x-axis बिल्कुल इसके base के साथ लगा हुआ है तो y2 हमारा आगे h2 by 2 direct तो 5 by 2 equal to 2.5 cm और यहां पर a2 देख लेते हैं कितना होगा a2 देख लेते हैं तो a2 equal to area second यानि b2 into h2 तो इसका base कितना है 15 cm है student गलती क्या करते हैं इसका भी base 20 ले देते हैं जो कि गलत रहेगा क्योंकि आपका second rectangle तो यह इतना है second rectangle आपका यह इतना है बाकी portion तो first के साथ जा चुआ है आपके पास इतना ही दो बचा है और जबकि यह पूरा 20 है यह 5 आपका इसके साथ दिया 20 into 5 तो आपके पास यह कितना बचेगा 20 minus 5 कितना 15 तो 15 into 5 यह आ गया 75 cm2 तो इस था से हम लोगों नी क्या किया individual figure के centroid के distance find कर लिया individual figure के अब क्या करेंगे composite figure का centroid find करेंगे composite figure का centroid find करेंगे तो इसके लिए फादूला होता है और उस formula को लोग use करेंगे तो मारे पास दो save है तो x bar का formula हो जाएगा x bar equal to a1 x1 जो में find करना है plus a2 x2 upon a1 plus a2 इस formula को यूज करके हम लोग x bar find करेंगे तो a1 हमारा आया है 100 100 और x1 find किया 2.5 तो 100 into 2.5 plus a2 h 75 into x2 x2 आया है 2.5 x2 है हमारा 12.5 तो a2 x2 that is 12.5 upon a1 plus a2 a1 plus a2 is a1 plus a2 that is 100 plus 75 तो यह 100 plus 75 तो इसको हम लोग calculate कर लेते है calc से तो हमें मिल जाएगा x bar इसके लिए calc यूज कर लेते हैं और इसको find कर लेते हैं तो यह हो जाएगा हमारा 250 plus 12.5 into 75 divided by answer divided by divided by 175 6.75 तो हम लिखते है 6.78 x bar आ गया 6.78 unit तो इस तरह से find कर लिया x bar x bar हमें बता चल लिया figure अब बात करते हैं y bar तो y bar find करने के लिए formula यूज करेंगे y bar equal to a1 y1 plus a2 y2 upon a1 plus a2 यह formula होगा हमारा तो y bar equal to a1 again 100 y1 is 10 plus a2 a2 है हमारा 75 a2 and y2 is 2.5 a2 y2 और इसको हम divide जाएंगे a1 plus a2 that is 100 plus 75 तो यहां से y bar आ जाएंगा इसको calculate कर लेते हैं फिर से एक बार फिर से calcium उच करते हैं यह 1000 हो जाएंगा plus 75 into 2.5 divided by 175 तो again 6.78 तो y bar is also 6.78 cm तो यह composite figure का centroid आ गया composite figure का centroid आ गया 6.78, 6.78 यानि हमारा जो x bar आया x bar जो आया यह भी आ गया 6.78 अगर हम लिखना चाहें तो हमारा x bar आया है 6.78 और y bar आ गया 6.78 यह composite figure का centroid आ गया तो हम लोगों ने क्या किया पहले individual figure का centroid बता किया reference axis से reference हमारा y axis और x axis यह था x axis l section के base पे और y axis height पे था क्या गया? दोनों से अलग अलग बना लिया first step जो मिला 5 into 20 का मिला x1 find गया, x1 हमारा rectangle का centroid है y axis बिल्कुल इसके साथ थे y axis से first figure के centroid की distance x1 equal to b1 by 2 that is 2.5 और फिर x axis से first figure के centroid की distance y1 find के लिया h1 by 2 या गया 10 और area find के फिर second shape जो था second shape में ध्यान देना पड़ा क्योंकि second shape यहां से start हो रहा था इतना area हमारा first के साथ जा चुका था तो second का dimension था 3 into 5 का था जिसमें हमें x2 जब 5 ने करना हुआ तो हम तो reference axis सही देखे हमारा reference का हा था यहां पे था तो हमें यहां से distance चाहिए था यह distance x2 यह distance हुआ x2 तो इसके लिए 5 plus b y2 और यह distance हमारा y2 इस तरीके से यह distance हमारा क्या था x1 और यह distance क्या था हमारा y1 और यह distance हमारा था y1 तो हमने figure में बता के अलग से फिर से यहां axis बना के आपको समझाया जिससे आपको कोई दिक्कत ना उमीद करता हूँ आपके समझ में आया होगा एक का और कर लेते इस question में इस centroid को represent करते हैं कि figure में यह centroid कहां पर आएगा तो इसका क्या तरीका इसको भी समझ लीजे तो इसको represent करने का यह तरीका है कि यह हमारा origin है जहां से x और y पास हो रहे है यह y axis यहां 0,0 x बार का मतलब y axis से figure के centroid में रिष्टेश होता है तो x बार हमारा y से चलेगी 6.7 तो y axis से x पे चलते हैं 6.78 तो यह 5 और 6.78 यहां पर ही आएगा अब यहां से y पे कितना चलेगे 6.78 पर फेंडिक होगा पहले x पे 6.78 फिर y पे तो यह height 5 है तो 6.78 यहां में आएगा तो यह composite figure का centroid हो गया जिसको हम g से D और x बार हमारा क्या होगा difference से यह distance होगा आएगा यह हमारा y बार होगा और ये distance मारा y bar यानि यहाँ से यहाँ तक की distance x bar और ये distance मारा हो जाएगा y bar और इसका coordinate साथ देख रहे हो क्या है 6.78,6.78 तो इस तरह से हम किसी भी figure का centroid find कर सकते हैं जहाँ पे हमें figure का dimension given होगा उम्मीद करता हूँ आपके समझ में आया होगा चैनल अगर आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लिजेगा centroid हम लोग start कर चुके हैं इसके आगे करी topic आपको मिलते रहे हैं Thank you